इन वहां मैं हूँ अकांशा आज के वीडियो बात करने वाले हैं यह दून अप्रोडक्स के बारे में तो यह हैं डूहवन का काजल और यह हैं डूहवन का आयलाइन और इन प्रोडक्स का रिव्यू करोंगी है बाताओंगे कि आपके परचेस करना चाहिए या नहीं करना चाहिए सबसे पहले बात कर लेते हैं काजल के बारे में तो यह जो काजल है यह 24 आज तक स्टे करता है वन स्ट्रोक में आपके आइस पर अप्लाए हो जाएगा यह 2x intense black shop काजल है जो की waterproof है smudge free है smudge proof है और इसमें aloe vera है साथ इसमें antioxidant जिनको extract भी है जो की eye care भी करता है आपकी आखों में soothing रहेगा जब आप इसको लगाओंगे और कई बार होता है ना कि कुछ का जो लगाने के बाद आपको आसू निकल आते हैं या फिर इसको लगाने बाद यह सारी शीजें बिल्कुल भी नहीं होगी यह सारे क्ले में प्रोड़क्ट करता है और इसली आप इसको लगाओंगे तो रिमूव भी हो जाएगा आप इसको micellar water से या फिर किसी भी oil से क्लेंजर की help से इसको रिमूव आसानी से कर सकते हो और यह तीन शेट में आता है एक इसमें blue आता है और एक इसमें green शेट आता है और यह इसका cold black shade है और इसके price की बात करो तो यह 125 रोपीस का है online offline easily मिल जाएगा online लेंगे तो आपको इस पर कुछ discounts भी मिल जाएगे तो यह कुछ ऐसा है और इसका shade बता देती हूं यह कितना black है तो आप एक सुकते हो काफी अच्छा black बल्कुल cold black इसका shade है तो चलिए इसका shade देख लेते है यह आप देखो काफी black है एक दम black है और क्योंकि यह smudge proof waterproof है तो वह भी देख लेते हैं आप इसको ऐसे निकाल मैं फिंगर से टच करने हो तो यह नहीं आ रहा है हाथ पर अब इसको मैं अब करूंगी तो यह आएगा और देख लेते हैं वाटर प्रूफ है या नहीं तो मैं पानी डाल के भी देख लेती हूं तो यह पानी डालने पी नहीं हटा तो यह waterproof है और य करता है मतलब महिं महें के काजल करते है वही काम करता है और मैं फिर्स टैम यूह ज़्यावन का काजल यूस कर रही हूं ने कभी नहीं किया था पर मैं यह एक्सपेक्ट नहीं किया था कि द्यूहें का का इतना अच्छा काम करेगा 125 उपीस में और ओन-laiन तो यह 100 अदे मैं स्कुनेटा है, 1500 गंदेट में बहुत सारै काजल अभीलिबल है यह रऊचा काम करता है , और आपको इसको पचछा कारना चाहिए , 24 गंटे तो आइस पेस्टे नहीं करता है पर यह आराम से 5-6 गंटे आखों पर लगा रहता है और 5-6 गंटे आखों पर लगा रहता है तो काफी अच्छा गाम करता है और मुझे बहुत पसंद आया आप इसको पच्छेस कर सकते हो दिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक मिल जाएगी वहां से आप इसको ले सकते हैं और लेना चाहें तो ऑफ लाइन की मिल जाएगा इसको पच्छेस कर सकते हैं अब बात करते हैं आई-लाइनर के बारे में तो यह है मैट आइलाइनर लाइट वेट और यह भी समच यह प्रुपीस का है वैसे मैं कभी ब्ल्यू आइलाइनर यूज नहीं करती हूं पर इधर मैंने यह देखा नहीं कि यह ब्ल्यू है और मैंने बाइमिस्टेक इसको पचेस कर लिया पर कोई बात ने काफी अच्छा शेड है जिनको ब्ल्यू कलर के लाइनर लगाना पसंद ह ब्रश भी ऐसा है कि इसली अप्लाय आप इसको कर सकते हो काफी अच्छा इसका ब्रश है और पकड़ने में भी अच्छा है मतलब आइलाइनर अगर आप बिगनर है तो तो भी आप इसको यूज कर सकते हो प्रॉब्लम नहीं होगा इसको होल्ड करने में या अप्लाय करने म और आप पर लगाओगे तो थोड़ा सा टाइम लगेगा मतलब एक मिनिट लग जाएगा ट्राय होने में और इसके बाद यह भी समर्च नहीं होगा काफी लॉंग लास्टिंग है यह भी आपके इस पर काफी टाइम तक स्टे करेगा यह भी बहुत जादा पसंद आया काफी अच्छा है यह अच्छे लगे मुझे और यह काफी अफॉर्डिबल है वह अच्छा काम करते हैं एक बार बिल्कुल पर्चेस करना चाहिए अगर आप काजल लगाना पसंद करते हैं आई-लाइनर लगाना पसंद करते हैं और इसमें शेट्स भी मिल जाएंगे तो करते हैं और यह को बिल्कुल लगाना पसंद करते हैं झाल झाल